गाइस ramp challenge के लिए मेरी बाइक तैयार है। आप सभी देख ही सकते हो कि मैं अपनी बाइक के साथ सवारी स्टार्ट कर चुकी हूँ। तो गाइस जैसा कि आप सभी देख ही सकते हो कि इस पत्थर को पार करते हुए मैं पहुँच गई हूँ आगे। और यहाँ पर सामने हमें पंखे देखने को मिल जाते हैं। इस पंखे से हमें बचकर रहना पड़ेगा। तो आप सभी देख ही सकते हो कि मैं अपने बाइक के साथ धीरे धीरे स्पीड को बढ़ाते हुए आगे पहुँच गई हूँ। अरे ये क्या बाबा, मैं तो इस पंखे से धीरे धीरे गिरते हुए बची हूँ। तो गाइस जैसा कि आप सभी देख ही सकते हो कि मैं इस रैंप को पार करते हुए काफी ज्यादा आगे पहुँच गई हूँ। मुझे तो यह रैंप काफी ज्यादा खतरनाक लग रहा है। अब मुझे पता नहीं कि मैं इस रैंप को पार कर पाऊंगी या नहीं। इसके लिए तो आप सभी को इस वीडियो को एंड तक देखना पड़ेगा। तो गाइस आप सभी देख ही सकते हो कि मैं इस टनल के पास पहुंच गई हूँ। अगर मैं इस टनल से आगे गिर भी जाऊँ तो यहाँ पर लोकेशन मार्क भी लगा हुआ है। इस लोकेशन मार्क से मैं आ सकती हूँ। तो गाइस आप सभी देख ही सकते हो कि मेरी favourite bike Z X ten R हवा में उड़ गई है और यहाँ आगे पहुंच गई है। यहाँ तो पेड़ है बाबा, मुझे तो कुछ नजर ही नहीं आ रहा है। और अब मैं पहुंच गई हूँ इस रैंप के पास। रैंप के पास पहुंचते ही हमें बहुत सारे डस्टबिन भी दिखाई देते हैं, जो कि हमारा रास्ता रोकने का प्रयास कर रही है। पर कोई बात नहीं, मैं भी जूली हूँ, इस रैंप को जरूर कंप्लीट करके दिखाऊंगी। तो गाइस आप सभी देख ही सकते हो कि मैं इस डस्टबिन वाले रास्ते को पार करके काफी ज्यादा आगे पहुँच गई हूँ। और अब आगे ये देखना पड़ेगा कि इस रैंप में और कौन कौन सी खतरनाक चीजें हमें देखने को मिल जाती है। गाइस इस रैंप में सबसे ज्यादा खतरनाक तो ये पंखे ही है, जो हमें सीधे ही नीचे ढकेल देते हैं। वैसे मैं तो एक भी बार नीचे नहीं गिरी हूँ, लेकिन आप सभी देख ही सकते हो कि यहाँ आगे पहुँचने पर हमें पेड़ दिखाई देता है। तो गाइस आप सभी देख ही सकते हो कि पेड़ ने मेरा रास्ता रोका हुआ है, लेकिन मैंने भी इस पेड़ को पार कर लिया। ये क्या, मेरी बाइक तो वापस से पीछे आ रही है। चल मेरे बाइक आगे चल, तुझे इस रैंप को कंप्लीट करना पड़ेगा। ये क्या गाइस, मैं तो सीधे नीचे ही गिर गई। चलो कोई बात नहीं, मैं इस रैंप को कंप्लीट नहीं कर पाई, लेकिन आप सभी को इस रैंप को ड्रोन शॉट की मदद से जरूर दिखा देती हूँ। तो गाइस यहाँ से चालू होता है हमारा स्टार्टिंग पॉइंट और ये रैंप काफी ज्यादा लंबा और खतरनाक है। यहाँ पर जगह जगह पर पंखे लगे हुए हैं जो कि काफी ज्यादा खतरनाक है। मैं तो इन पंखों से एक भी बार नीचे नहीं गिरी हूँ, लेकिन पेड़ के पास जाकर अटक गई। मैं आप सभी को दिखा देती हूँ कि ये रैंप काफी ज्यादा लंबा और खतरनाक है। गाइस इस रैंप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो आप सभी वहाँ से जाकर कॉपी कर लेना और इंटरनेट वाले ऑप्शन पर पेस्ट कर देना। फिर आप सभी इस ramp challenge को कंप्लीट कर पाते हो या नहीं, मुझे कमेंट करके जरूर बताना। गाइस इस ramp challenge को हमारे प्ले गेमर भैया ने बनाया है, तो इसका सारा क्रेडिट उन्हीं को जाता है। गाइस इस ramp challenge को कंप्लीट करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। मैं तो इस ramp challenge को कंप्लीट नहीं कर पाई, इसीलिए आप सभी को ड्रोन शॉट की मदद से दिखा रही हूँ। और यहाँ पर बहुत ही ज्यादा खतरनाक पंखे भी लगे हुए हैं और आप सभी देख ही सकते हो कि आर फाइव से डायल होने वाला यहाँ पर प्रॉप्स भी उपयोग किए गए हैं, जो कि काफी ज्यादा शानदार लग रहा है। ये रैंप तो बहुत ही ज्यादा अच्छा है, लेकिन मैं इस रैंप को कंप्लीट नहीं कर पाई। तो गाइस आप सभी देख ही सकते हो कि मैं ड्रोन शॉट की मदद से दिखा रही हूँ। ये रैंप काफी ज्यादा लंबा है, जितना ज्यादा ये रैंप लंबा है उतना ही ज्यादा खतरनाक है।
ये रैंप ऊपर आसमान में बना हुआ है। मैं आप सभी को बता देती हूँ कि ये रैंप हमें घर के जस्ट सामने देखने को मिल जाएगा। इसका स्टार्टिंग पॉइंट घर के साइड में देखने को मिल जाएगा। और अब बारी है आप सभी को बताने की इसका फिनिशिंग पॉइंट कहाँ पर हमें देखने को मिल जाएगा। तो गाइस आप सभी देख ही सकते हो कि ड्रोन की हेल्प से मैं आप सभी को दिखा रही हूँ। आप सभी देख ही सकते हो कि यहाँ पर टनल जैसा भी बना हुआ है, इन टनल को पार कर सकते हो। तो गाइस आप सभी देख ही सकते हो काफ़ी ज़्यादा देर के बाद मैं फिनिशिंग पॉइंट में पहुँच गई हूँ, जो कि काफ़ी ज़्यादा शानदार है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना।